नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. 2024 के लोकसभा चुनाव आने को है। एक तरफ जहां Bihar में महागठबंधन की सरकार अब नहीं है, एनडीए की सरकार बन गई है। nitish kumar, tejshwi yadav, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का हाथ छोड़कर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हाथ उन्होंने थाम लिया है, यानी कि बीजेपी का हाथ थाम लिया है। ऐसे में अब Bihar की राजनीति जो है वो बेहद अलग नजर आ रही है। लोकसभा चुनाव को लेकर कई सीटों को लेकर Bihar की राजनीति में बड़े उलटफेर भी देखने को मिले हैं, लेकिन सात ऐसी सीट जो कहीं ना कहीं nitish kumar और लालू प्रसाद यादव के लिए काल बनती हुई नजर आ रही है। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, चलिए हम आपको बताते हैं। चुनाव 2024 को लेकर ओवैसी की पार्टी अलग लेवल पर प्लान कर रही है। इससे एनडीए और इंडिया गठबंधन के नेताओं का गेम प्लान बिगड़ सकता है। इसमें कांग्रेस और बीजेपी दोनों की पार्टियां शामिल है। कांग्रेस तो सीधे-सीधे नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है। बीजेपी को भी बहुत फायदा होने की उम्मीद नहीं है, क्योंकि ओवैसी के निशाने पर वही सीट है जहां बीजेपी के सहयोगी पार्टियां खुद को सेफ समझ रही हैं। आपको बता दें कि ओवैसी की पार्टी एआईएमआई ने Bihar और उत्तर प्रदेश समेत कई राज्यों में उम्मीदवार उतारने की तैयारियों में जुट चुके हैं। इसमें सबसे ज्यादा टेंशन में विपक्ष की पार्टियां हैं। उसे उत्तर भारत में मुस्लिम वोटों का बंटवारा तय माना जा रहा है। लोकसभा चुनाव 2024 से पहले इंडिया गठबंधन से नाता तोड़कर एनडीए में आए nitish kumar और जयंत चौधरी के लिए गुड न्यूज नहीं है। इंडिया गठबंधन मुस्लिम वोटों पर कुछ ज्यादा ही भरोसा कर रहा है, मगर ओवैसी की स्ट्रेटेजी झटका देने वाली है। बताया जा रहा है कि यूपी के मुरादाबाद, रामपुर, संभल, बरेली समेत कई सीटों पर उम्मीदवार उतारने की तैयारी में जुटे हुए हैं। इसके साथ ही Bihar के simanchal में एआईएमआईएम की खास नजर है। इसके अलावा ओवैसी को विधानसभा चुनाव में सफलता मिल चुकी है। कि सात सीटों पर ओवैसी की नजर है। 2019 लोकसभा चुनाव में ओवैसी की पार्टी ने सिर्फ एक सीट पर चुनाव लड़ी थी। किशनगंज सीट से एआईएमआई के कैंडिडेट अख्तरुल इमाम जो है 2019 में 3 लाख से ज्यादा उन्हें वोट मिले थे, वो तीसरे नंबर पे थे। हालांकि इस सीट पर महागठबंधन की ओर से कांग्रेस उम्मीदवार को जीत मिली थी। यूपी की बात करें तो यहां ओवैसी की पार्टी करीब 20 सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। पश्चिमी यूपी, रुहेलखंड, पूर्वांचल की ज्यादातर सीटें शामिल हैं। महाराष्ट्र में भी अपनी पैठ बढ़ाने के लिए ओवैसी ने खास प्लानिंग की है। माइक्रो लेवल पर तैयारी में जुट गए हैं। इस बार उनके निशाने पर मुंबई और मराठवाड़ा भी सीट है। तेलंगाना में भी हैदराबाद, बाहर पड़ोस में सिकंदराबाद सीट पर तैयारी कर रहे हैं। कहा जा रहा है ओवैसी ने अब तक पश्चिम बंगाल को लेकर कोई खास तैयारी नहीं की। ममता बनर्जी के लिए थोड़ी राहत भरी खबर है। यहाँ पर विधानसभा चुनाव में ओवैसी को कुछ कामयाबी नहीं मिली थी, लिहाजा ओवैसी का फोकस Bihar, यूपी, महाराष्ट्र पर ज्यादा है।
तो आप देख सकते हैं कि 2024 को लेकर इंडिया और एनडीए ही नहीं बल्कि अन्य पार्टियां भी अपनी तैयारियों में लगी हुई है। और Bihar में मुस्लिम इलाके जो हैं वो कहीं ना कहीं एआईएमआईएम को फायदा दिला सकती है और इंडिया अलायंस को नुकसान में डाल सकती है, क्योंकि मुस्लिम वोट अगर बटेंगे तो इस बीजेपी के साथ साथ इंडिया अलायंस को भी घाटा होता हुआ नजर आ रहा है। अब आने वाले दिनों में देखना होगा कि 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर जो पार्टियां तैयारी कर रही हैं उसमें कितनी उन्हें सक्सेस मिलती है। फिलहाल कल इस खबर में इतना ही।